मैं बहुत निश्चित रूप से मानता हूँ कि कोई भी इलाज या सर्जरी ना सिर्फ असरकारक होनी चाहिए पर सर्जरी या त्रीटमेंट का जो अनुबव होता है वो भी पीडा रहित और कमफरटेबल होना जी और अगर हम बेरियाट्रिक सर्जरी की बात करें तो ज्याद ज्यादा तर मरीजों का अनुबव बेरियाट्रिक सर्जरी का पीडा रहित होता है और उसका रिकवरी काफी सरल और स्मोथ रहता है वैसे भी बेरियाट्रिक सर्जरी के बाद दर्थ ज्यादा नहीं होता है क्योंकि यह सर्जरी लेप्रोस्कोपिक मेथड से की जाती है ज् हमारे मरीज ऑपरेशन के ही दिन कुछ गटों के बाद बिना जादा तकलीफ के विस्तर से निकल के चल फिर पाते हैं, खुदी वाश्रूम जा पाते हैं और पेंट किलर दवायों की ज़रूरत भी काफियर तक कम होती है, हाँ ये जरूर है कि हम ऑपरेशन के दोरान उचित ख कहा जाता है, जो हमें आपको पेंट्री रखने में मदद करता है, ज्यादातर मरीजों को ऑपरेशन के दूसरे दिन, इंजेक्शन के माध्यम से कोई दवायों की जरूरत नहीं परती है, ऑपरेशन के दूसरे दिन का आपका हॉस्पिटल स्टे ज्यादातर अब्जबरेश की जरुवत नहीं पड़ती है बहुत ज़्यादा तकलीफ के बिना आप खुद से उठके चल फिर पाते हैं वाश्रूम जा पाते हैं और एक बार इतनी की चीज सुनिस्चित होती है जो की ज़्यादा तर मरीजों में ऑपरेशन के दूसरे दिन हो पाती है तब आपको हॉस्पिटल से डिस्चाज किया जाता है डिस्चाज के समय ज़्यादा तर मरीज ऑल्मोस्ट पेइन फ्री होते हैं उनको इंजेक्शन की कोई जरुवत नहीं होती है खुद से ही उठके चल फिर पाते हैं वाश्रूम खुद जा पाते हैं और खुद का खयाल रख पाते हैं चुट्टी के समय पे आपको चलने फिरने की या सीडिया चड़ने पर हमारी कोई मनाई नहीं होती है आप जितना चाहे उतना चल सकते हैं जब तक कि आप काफी सारे हमारे पेशिंट्स ऑपरेशन के करीब एक हफ़ते के अंदर उनका ओफिस वर्ट फिर से शुरू कर पाए हैं और जादा तर मरीजों में ऑपरेशन के स्ट्रेस के बावजूद ऑपरेशन के बाद शुरूद में लिक्विड आहार के बावजूद ऑपरेशन के या थकावट नहीं महसूस करते हैं, जादा तर मरीजों का अनुगव होता है, कि वो जादा फूर्थी और ताकत महसूस करते हैं. यह जरूर है कि हर एक इंसान का और हर एक मरीज का रिकवरी अलग होता है, और इसलिए कितना जल्दी एक्टिविटी शुरू करना है, आपको कितना जादा चलना है, वो आपको अपने कमफर्ट लेवल पे टै करना चाहिए. काफी सारे पेशेंट्स जिनको काफी सारी मेडिकल प्रॉब्लेम्स है, और्थोपेडिक प्रॉब्लेम्स हैं, काफी गुटनों का दर्ड, कमर का दर्ड और काफी बुरुद मरीज जो बेरियाट्रिक सार्जेरी करवाते हैं, उनको अपना एक्टिविटी लेवल फुड़ा दीरे दीरे शुरू करना चाहिए. पर इसके बावजूद ज़्यादा तर्मरीजों में कम से कम चलना फिरना बहुत आसानी से संभव होता है, और ज़्यादा एक्सेसाइज ओपरेशन के 15 दिन के बाद हम दीरे दीरे शुरू कर सकते हैं. एक्टिविटी और एक्सेसाइज कैसे और कब बढ़ाना है, कितना बढ़ाना है, वो उसका गाइडन्स और उसकी समझ हम आपको हर एक स्टेज पर कंटिनूसले देते रहेंगे. तो अगर ऑपरेशन के बाद का दल और रिक्कवरी में दिक्कत ही आपका में चिंता का विशय है, तो मैं आशा रखता हूँ कि ये वीडियो और ये जानकारी के माध्यम से आप फ्रुआ ज्यादा सुनिश्चित होके फ्रुआ साग पंटिन्ट्री ऑपरेशन के लिए आग अगर आपके कोई और प्रशन है कुछ और जानकारी चाहिए तो आप बेजी जग हमें पांटेक्ट कर सकते हैं, आपको गाइड करने में, आपको मदद करने में हमें बहुत कुशी होगी बहुत कर दो नहीं आपके प्रुआ सागे होगी